जय हिंद, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल स्काउटिंग सीखो और सिखाओ में स्वागत है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम mohdisrail। तो चलिए शुरू करते हैं छोटी छोटी मगर मोटी बातें। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कंपास व दिशा के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। कंपास। कंपास एक दिशा सूचक यंत्र है जो दिशा का ज्ञान कराता है। यह एक गोल डायल वाली घड़ी जैसा यंत्र होता है जिसके मध्य बिंदु पर दो नोक वाली सुई लगी होती है जो स्वतंत्र रूप से 360 अंश के कोण पर घूम सकती है। यह यंत्र महासागरों, मरुस्थल, जंगलों तथा आसमान में हवाई जहाज़ों में दिशा बताने के काम आता है। कंपास में चुंबक लगी होती है जो दिशाओं का सही ज्ञान कराती व बताती है। स्काउट गाइड रोवर रेंजर के लिए यह कंपास हाइकिंग, आउटिंग व कैंपिंग के दौरान बहुत ही उपयोगी सिद्ध होता है, जिससे वह बड़ी आसानी के साथ किसी स्थान पर हाइक, ट्रैकिंग और कैंपिंग करने के लिए जाते हैं और वहां से आते हैं। इन सभी के दौरान रास्ता बताने व दिखाने में कंपास की बहुत ही बड़ी भूमिका होती है। अब बात आती है कि उत्तर दिशा ज्ञात करने के कितने तरीके होते हैं। तो उत्तर दिशा ज्ञात करने के तीन तरीके होते हैं। पहला है वास्तविक उत्तर, जिसे हम ध्रुव तारे से ज्ञात करते हैं। नंबर दो, चुंबकीय उत्तर, जिसे हम कंपास से ज्ञात करते हैं। और नंबर तीन, मानचित्र उत्तर, जिसे हम मानचित्र बने ग्रिड की सहायता से ज्ञात करते हैं। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का उदाहरण स्वरूप आंसर Description में आपको pdf link मिल जाएगा, आप वहां से देख, समझ और लिख सकते हैं। तो स्काउटिंग से जुड़ी जानकारी देखने, पाने व जानने के लिए आप सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। जय हिंद।